Hello friends, welcome to my YouTube channel Ruvnirasoi. तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज हम बना रहे हैं दही भल्ले और ये मैंने बनाए हैं मूंग की दाल से। तो 2 कटोरी ले ली है मूंग की दाल और इसे अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद हम इसे भीगने के लिए रख देंगे। 3 से 4 घंटे के लिए इसे भीगने के लिए रख देंगे और अगर थोड़ी जल्दी हो तो हम इसमें गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए दाल है वो अच्छे से भीग चुकी है। उसके बाद हम इसको फिर एक बार धो लेंगे, जो छिलके वगैरह हैं वो निकल जाएंगे। और अब हम इसे पीस लेंगे, बिना पानी के ही इसे पीसेंगे। अगर नहीं पिसता हो तो एक आध चम्मच ज़रूरत के अकॉर्डिंग थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो हम इसे बिना पानी के ही पीसेंगे। मसाले में ऐड करेंगे एक अदरक का टुकड़ा है, 2 हरी मिर्ची और थोड़ी सी लहसुन की कली, और इनको भी हम इसी पेस्ट में डाल देंगे पीस के। दही बल्ले का जो पेस्ट है वो तैयार हो गया है। इसे हम ढक के साइड में रख देंगे, तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। और जब हमें इन्हें फ्राई करना है तब हम इसमें 1 पिंच डालेंगे बेकिंग सोडा और अच्छे से मिक्स कर देंगे इन्हें। दूसरे किसी बड़े बर्तन में हमने ले लिया है पानी और इसमें हम डालेंगे हींग और नमक। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे ताकि दही बल्लों का टेस्ट है वो और अच्छा हो जाए और सॉफ्ट भी हो जाए वो। पानी हमने तैयार करके रखना है क्योंकि दही बल्ले हैं वो निकाल के हमें डायरेक्ट पानी में ही डालने हैं। तो फिर हम दही बल्लों को फ्राई कर लेंगे। मीडियम हॉट ऑयल में इनको फ्राई करेंगे, नहीं तो ये बाहर से जल्दी कुरकुरे हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। तो मीडियम हॉट ऑयल में इनको फ्राई करके हम डायरेक्ट निकाल लेंगे पानी में और पानी में इनको ढक के हम छोड़ देंगे कम से कम भी 5-6 घंटे के लिए, ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। उसके बाद ये मैंने ले लिया है दही। दही को अच्छे से फेंट लेंगे, उसमें डालेंगे हम काला नमक और सादा नमक जो हम डेली खाते हैं वही, और 1 चम्मच डाल दिया है चीनी। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम दही बल्ले पानी से निचोड़ के और वो हम दही में डाल देंगे। ये आप देख सकते हैं हमारे दही बल्ले हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं बिल्कुल। सारे दही बल्लों को हम निचोड़ के और दही में ऐड कर देंगे और दही में डाल के छोड़ देंगे ताकि ये दही भी अच्छे से अब्जॉर्ब कर लें और ज़्यादा टेस्टी हो जाएंगे हमारे दही बल्ले।
ये सारी प्रिपरेशन हम पहले से तैयार करके रख सकते हैं। उसके बाद हम बनाते हैं हरी वाली चटनी, जो कि मोस्टली हर चाट में यूज़ होती है। उसके लिए ले लिया है हमने धनिया पत्ता और पुदीना पत्ता, हरी मिर्ची और अदरक का टुकड़ा, कुछ लहसुन की कलियाँ इन, और डालेंगे नमक, नींबू का रस। नींबू के रस की जगह आप अमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। इसे पीस लेंगे। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड कर देंगे दही 3 से 4 चम्मच और फिर से एक बार पीस लेंगे। इससे चटनी का कलर है, टेक्सचर है, टेस्ट है, सारी ही मतलब चटनी का सारी चीज़ें ही एकदम अच्छे से चेंज हो जाएंगी और चटनी हमारी एकदम बढ़िया सी बन के तैयार हो गई है। एकदम चटपटी तीखी बहुत ही बढ़िया चटनी बन के तैयार हुई है। अब हम अपने